सामने वीडियो में आप देख रहे हैं खूब लहलाता हुआ और जिसमें ज़बरदस्त तरीके से फ्लोवरिंग हुई है और ग्रीष्म ऋतु में इस पौधे में फ्लोवरिंग और फ्रूटिंग दोनों ही होती है। और ख़ास बात यह है कि ये पौधा तमाम बेजुबानों को फीडिंग, नेस्टिंग, रिप्रोडक्टिव एरिया और कंसीलिंग और वेस्किंग के लिए प्लेस प्रोवाइड कराता है। उसी संदर्भ में हम दिखाने जा रहे हैं कि इसके ऊपर एक बहुत ही जाना पहचाना reptile very early in the morning basking करता हुआ। आप वीडियो में देख करके ही जान जाएँगे ये कौन सा रेप्टाइल है। ये देखिए, अभी इसका माउथ दिखाई नहीं दे रहा है, ट्रंक, टेल और एब्डोमिनल एरिया दिखाई दे रहा है। ये एक ऐसा रेप्टाइल है जिसकी टेल, हेड और ट्रंक दोनों को मिलाकर के भी बड़ी है। सीधा साधा भोला भाला रेप्टाइल। अब देखिए इसने मुझको सुन भी लिया है और ये देखिए अपना माउथ ऊपर की तरफ कर लिया है। ये कैलोट्स है जिसको गार्डन लिजार्ड के नाम से जाना जाता है। नॉन पॉइजनस, नॉन डेंजरस। छोटी उम्र में इसको अब देखिए तुरंत भाग भी गया है जैसे जान गया। और ये देखिए यहाँ पर कंसीलिंग कर गया है। तो इनको सेव करें, कभी मिल जाए मारे नहीं। बहुत ही सीधा साधा भोला भाला और इंसेक्टिवोरस है। मिलते एक अगले नए वीडियो में, तब तक बने रहें। चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। मैं Discovery Of Wild Nature channel से।